हाय फ्रेंड्स, तो आज हम रबड़ी बनाएंगे जिसको बनाना बहुत ही आसान है, बट सर्व करेंगे gulab jamun के साथ। दिवाली के इस फेस्टिवल पर स्वीट्स आना तो बनता ही है। gulab jamun सभी के फेवरेट होते हैं और मेरे भी हैं और मैं जानती हूँ आपके भी हैं। पर आपने एक बार gulab jamun को रबड़ी के साथ खाया तो आप इसके स्वाद को भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई को गैस पर रख देंगे और गैस को ऑन करेंगे और उसमें फुल फैट क्रीम वाला हाफ लीटर दूध डाल देंगे और हाई फ्लेम पे दूध में उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को हमें लो पर ही सेट रखते हुए इसे लगातार चलाते जाना है। जब भी आप घर में रबड़ी बनाएं तो हैवी बॉटम की कढ़ाई का यूज़ करें, वो ही बेस्ट रहेगी। और गैस की फ्लेम का खास तौर से ध्यान रखें, पूरा कंसंट्रेशन दूध और फ्लेम पर बराबर बना रहना चाहिए। उबाल आने के बाद साइड से और बॉटम से दूध की जो मलाई जम जाती है उसे उतारते जाएंगे। रबड़ी बनाना बहुत ही आसान होता है, बट थोड़ा सा पेशेंस चाहिए होता है रबड़ी बनाने में। अब दूध में 3/4 कप घर की ही फ्रेश ताज़ा मलाई डाल रही हूँ। इससे रबड़ी थिक बनेगी और टेस्ट भी शानदार आएगा। यदि आपके पास दूध की फ्रेश मलाई ना हो तो आप दूध की क्वांटिटी को अपने अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं, बट मलाई डालने से आपका टाइम भी सेव होगा और आप इसे इंस्टेंट कभी भी बना सकते हैं। बट जब आप दूध की मलाई डालें तो वो फ्रेश होनी चाहिए, नहीं तो थोड़ा सा टेस्ट में चेंज आ सकता है। मलाई को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्टार्टिंग में ही हम 15 से 20 केसर की पत्तियां डाल देंगे। केसर डालने से रबड़ी में रिचनेस आती है, टेस्ट में लाजवाब होती ही है और खुशबू भी शानदार आती है। और आप सोच रहे होंगे हमने केसर को स्टार्टिंग में क्यों डाला। स्टार्टिंग में केसर डालने से दूध में अपना कलर धीरे धीरे छोड़ती चली जाएगी। यहाँ पर दूध को लगातार चलाते जाना है और साइड से और बॉटम से मलाई को उतारते जाना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं लगातार चलाते रहने से दूध की क्वांटिटी यहाँ पर कम होती जा रही है। साथ ही स्वीटनेस के लिए 3 टेबलस्पून शुगर डाल देंगे, क्योंकि हम rabri with gulab jamun serve करने वाले हैं तो मेरे हिसाब से एकदम परफेक्ट रेशो है। शुगर की क्वांटिटी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि gulab jamun भी स्वीट होता है। चीनी को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ये आसानी से दूध में अच्छे से घुल जाएगी। साथ ही 1/4 टीस्पून इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची को मैंने इंस्टेंट ही क्रश किया है, जिससे शानदार खुशबू आती है। साथ ही 1 टेबलस्पून कटे हुए बादाम और 1 टेबलस्पून कटे हुए पिस्ता डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्टार्टिंग में हमने केसर डाली थी, उससे रबड़ी का कलर बहुत ही शानदार आया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं रबड़ी की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट बनी है। अब इसको बाउल में सर्व करते हैं। ये इतनी रिच लग रही है ना, खाने वाले को मज़ा ही आने वाला है। इतनी गाढ़ी और क्रीमी रबड़ी को हम गरम-गरम gulab jamun के साथ सर्व करें तो gulab jamun को आप हमेशा रबड़ी के साथ खाना ही प्रेफर करेंगे। रबड़ी प्लस gulab jamun के साथ खाने से ये एक्स्ट्रा डिलीशियस हो गया। gulab jamun बनाने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ऊपर आई बटन में भी है, आप वहां पर देख सकते हैं। और फेस्टिवल्स के दिनों में स्वीट्स आना तो बनता ही है, मोस्टली घरों में gulab jamun आते ही हैं, तो आप रबड़ी के साथ gulab jamun को सर्व करेंगे तो लोग आपकी तारीफ़ करेंगे। तो आज की ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. जय जिनेन्द्र।